Hello and welcome to Xplore Academy. I hope आप सभी की Allied की बहुत अच्छी तैयारी हो रही होगी। नहीं हो रही होगी तो आपके पास अभी भी समय है, अपनी तैयारी को अच्छे तरीके से कर लीजिए। हम अभी बात कर रहे हैं Allied 2024 की, तो दो चीज़ों के बारे में इस वीडियो में बात करेंगे। पहला कि भैया आपका जो Allied की अभी बची हुई तैयारी है वो कैसे करनी है, इन 35 डेज़ में आपको क्या करना है, ठीक है, लगभग 35 दिन आपके पास बचे हुए हैं। और दूसरा, Fourth August 2024 को आपका स्कॉलरशिप का टेस्ट होगा। किसके लिए होगा? तो लगभग दो चीज़ों के लिए, एक Allied के कोर्स के लिए और दूसरा आपका Allied की Test series के लिए। जिसको देना है उसकी इच्छा है, ऐसा नहीं है कोई कंपल्शन है या कुछ ऐसा। जिनको लगता है कि अपनी तैयारी अभी कम है और रिसोर्सेज कम है, पढ़ाई के लिए समय कम बचा हुआ है या फाइनेंशियली थोड़ा बहुत वीक है, उनकी हम बात करेंगे यहाँ पर, क्योंकि 35 दिन है। हाँ, ये तो नहीं है कि भैया जो अभी शुरुआत करेंगे तैयारी अपने एग्जाम की उनके लिए रेलेवेंट है, नहीं। जिनकी तैयारी अभी हाफ वे में है लेकिन अभी थोड़ा लग रहा है उनको कि क्या पता हो ना हो, क्या हमें करना चाहिए, तो वो हम चीज़ें यहाँ पर बात करेंगे। और इन 35 दिनों में कहानी क्या हो गई, तो इन 35 दिनों की कहानी कुछ ऐसी है। जो भी इस चैनल पर पहली बार आए हैं, नए हैं, वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, वो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। आपकी इच्छा है, आपको ठीक लगता है तो आप कर दीजिएगा, क्या ही जाता है, है ना। तो हमारे पास है 35 दिन, तो इन 35 दिनों के लिए आपके पास 20 प्लस 15 इसको लेकर के चलिएगा। ये 15 और 20 क्यों है? क्योंकि ये 20 दिन आपके सिर्फ और सिर्फ Revision के लिए होंगे। ज़्यादा नई चीज़ें पढ़ने में नहीं चाहिएगा इसको। जो तो क्लास के स्टूडेंट हैं वो तो हम क्लासेस में जो करवा रहे हैं उसको कीजिएगा, ठीक है। और दूसरा अपना Revision, ये 20 दिनों में। और इन 15 दिनों में आपको क्या करना है, जो भी चीज़ें आपको लगता है कि अभी कवर करने को रह गई हैं, बच गई हैं, वो कवर कर लीजिए इन 15 दिनों में। हो सकता है वो आपका जीएस का पोर्शन हो, हो सकता है वो आपका करंट अफेयर का पोर्शन हो, हो सकता है वो हिमाचल जीके का पोर्शन हो। अब यहाँ पर जो मार्जिन आपका है वो डिफरेंट डिफरेंट ही तो है। यहाँ पर आपका 80 क्वेश्चंस है, यहाँ पर आपका 60 है, यहाँ पर आपका 60 है। लेकिन ये मत मान के चलिएगा कि सिर्फ हम एक दो क्वेश्चन करेंगे और हमारा एग्जाम हो जाएगा। हाँ, जिनको लगता है अभी लास्ट के दिनों में कि भैया हमारा जीएस का पोर्शन लगभग ठीक है तो हम ज़्यादातर फोकस इस पर करेंगे, तो इन दोनों पर आप फोकस करके लेकर के चलिएगा। लेकिन अपनी जो प्लानिंग है वो लगभग ऐसी ही लेकर के चलिएगा, 20 और 15 दिन का। आपकी खुद की प्लानिंग है, ठीक है, उसको चेंज मत कीजिए। आपको, आपने ये वीडियो देखी, आप चेंज करने में लग गए, लेकिन सोचिएगा ज़रूर। सोचना है सिर्फ कि क्या प्लानिंग में आपकी कमी रह गई है, ताकि आप उसको इससे और ज़्यादा टैकल अच्छे तरीके से कर पाएँ। क्योंकि एग्जाम तो निकालना है, और एग्जाम क्यों ही निकालना है, क्योंकि 2024 में Allied के बाद हमें लगता नहीं है कि कोई एग्जाम होगा, क्योंकि अभी ये सब चीज़ें हो रही हैं, जैसे कि हम वीडियो में बार बार कह रहे थे, क्लासेस में भी कह रहे हैं। तो आपके पास लगभग समय इतना ही बचा हुआ है। अब यहाँ पर और चीज़ें क्या करनी है इसके अलावा, प्लस अगर किसी ने अभी तक Test series की शुरुआत नहीं की है तो वो बहुत बड़ी गलती कर रहा है। Test series को समय रहते ही कवर कर लीजिएगा, आपके पास बहुत कम समय बच गया है।
जो तो क्लास के स्टूडेंट है उनका थर्टींथ टेस्ट होने जा रहा है, ठीक है, तेरहवां टेस्ट होगा चार अगस्त को ही, चार को ही आपका Scholarship Test भी है। तो थर्टीन को तेरहवां टेस्ट हो जाएगा, यानी कि बारह टेस्ट कंप्लीट हो चुकी है जो क्लासेस के स्टूडेंट है। बारह का टेस्ट का मतलब है हर एक टेस्ट में, बारह का मतलब है हर एक टेस्ट में दो सौ एमसीक्यू है, तो इसका मतलब हो गया कि चौबीस सौ एमसीक्यू तो आप लोगों ने कर दिए होंगे। अब इन चौबीस सौ एमसीक्यू का Revision भी तो करना पड़ेगा। अब जिन्होंने नहीं किया है ये, वो इसका मतलब ये है कि चौबीस सौ एमसीक्यू पीछे हैं, तो वो समय रहते Test series को कंप्लीट कर लीजिएगा। इसमें टोटल जो है वो फिफ्टीन टेस्ट हैं, पंद्रह का मतलब हो गया, पहले भी करवा चुका हूँ मैं, तीन सौ आपके, सॉरी तीन हज़ार आपके एमसीक्यू होंगे। लेकिन Test series का Revision, Test series को अटेम्प्ट करना सही समय पर, सही टाइम में आपको ये आना चाहिए, तो उसको समय रहते कीजिएगा। जिसने अभी तक नहीं किया है Test series attempt करो। मैं ये नहीं कह रहा कि हमारी ही Test series attempt करो, हमारा ये सब कुछ नहीं, आपको जो अच्छा लगता है, जहाँ से अच्छा लगता है, जहाँ से कर रहे हैं वहाँ से करो, लेकिन करो ज़रूर। हम चाहते यही हैं, ये सीरियस नोट पर है कि हम चाहते हैं कि आप सभी के एग्जाम हो जो सीरियस स्टूडेंट हैं, क्योंकि आने वाला समय बहुत ज़्यादा टफ है। हिमाचल का पता है नहीं, एम्प्लॉयमेंट अपने हाईएस्ट लेवल पर है, कंपटीशन बहुत ज़्यादा टफ है, एक अच्छी अपॉर्चुनिटी मिली है Allied की, तो जो सीरियस स्टूडेंट है उनका हो जाए, परिवार या जो कुछ सोच रहे हैं सोसाइटी के लिए, मेंटल प्रेशर, ये सब चीज़ें थोड़ी बहुत ख़त्म हो, तो उसके लिए आखिरी समय पर हाथ पैर मारिए अपने, जितना एफर्ट्स डाल सकते हैं उतने एफर्ट्स डालिए। सिर्फ ऐसा नहीं है कि पंद्रह घंटे पढ़ लिए बस वही चीज़ होगा, सिस्टमेटिक वे में पढ़ना ज़रूरी होता है और ये चीज़ें आपको समझ आ जाएंगी, ठीक है। तो बस अभी मेंस के लिए तो आपको कुछ नहीं करना है, तैयारी तो सिर्फ प्री ओरिएंटेड होनी चाहिए। इससे पहले हम बात कर रहे थे, जब हमने पहली वीडियो डाली थी उसमें हमने बात की थी कि आपको मेंस को लेकर भी चलना है, तो जिसने कर ली है ठीक है, नहीं की है कोई बात नहीं है, लेकिन अभी आपको सिर्फ और सिर्फ फोकस करना है प्री पर। और प्री के लिए मैं आपको ये बता चुका हूँ कि आपको बीस और पंद्रह का टारगेट लेकर के चलना है। इन बीस दिनों में सिर्फ और सिर्फ Revision ही होगा। नई चीज़ें पढ़ रहे हैं, हार्डली एक दो घंटे में पढ़िए, जो या तो आपको क्लासेस में कवर करवा रहे हैं, अगर क्लास के स्टूडेंट नहीं हैं तो आप अपने तरीके से जो चीज़ें पढ़ रहे हैं नई चीज़ें ऐड कर रहे हैं। बस आपके पास वो नोट्स जो हैं इन पंद्रह दिनों में मेजर पोर्शन है उसका Revision कर दीजिए, और हिमाचल जी का आपका Revision शुरू तो हो ही जाएगा। और चार अगस्त को जो Scholarship का टेस्ट होगा उसमें क्या चीज़ें होंगी, अब देखिए चार अगस्त उससे फ़ायदा क्या होगा वो हम बात करेंगे यहाँ पर। दो चीज़ें हैं। पहला, चार अगस्त को जो टेस्ट देगा उसका जीएस का पोर्शन हम मान के चल रहे हैं कि ठीक ठीक ही होगा, ठीक है, जीएस का पोर्शन उसका ठीक ठीक होगा, नहीं भी है तो क्लासेस में है उसके पास, प्रॉपर क्लासेस होंगी उसके पास। तो we have उनको सेवेंटी परसेंट का Scholarship दी जाएगी उनको, जो पांच स्टूडेंट होंगे स्टार्टिंग के पांच स्टूडेंट। चार अगस्त दो हज़ार चौबीस को जीएस का पोर्शन लगभग ठीक होगा, करना चाह रहे हैं तो वो कर सकते हैं। दो पोर्शन इसमें बचेंगे, एक आपका हिमाचल जीके और दूसरा आपका, एक आपका हिमाचल जीके हो गया और दूसरा आपका करंट अफेयर हो गया, ठीक है। तो ये दो चीज़ें आपके पास होंगी, एक करंट अफेयर और एक आपका हिमाचल जीके। अब क्योंकि यहाँ से मार्जिन आपका बन रहा है साठ नंबर का, यहाँ से आपका मार्जिन बन रहा है साठ नंबर का, तो एक सौ बीस नंबर आपके बन रहे हैं।
यहाँ से अगर आप जीएस में से 80 में से लगभग 40 भी कर रहे हैं, 40 नंबर आ रहे हैं, आधे नंबर आ रहे हैं, कोई बात नहीं है, जीएस आपका उतना भी स्ट्रांग नहीं है, लेकिन 40 नंबर आ रहे हैं। और यहाँ से आपके 120 नंबर हैं, लेकिन 120 में से 120 तो आएंगे नहीं, तो यहाँ से कोशिश कितनी करनी है आपने, कोशिश आपने यही करना कि यहाँ से मान लीजिए 40 भी ठीक हो रहे हैं और यहाँ से आपके 40 भी ठीक हो रहे हैं, तो 40, 40 और 40 कितने हो गए, 120 हो गए। अगर आपने 120 स्कोर ला लिया तो आप इन हो जाएंगे, आप मेंस लिख रहे हैं। मैंने सिर्फ यहां पर देखो जीएस में मैंने कहा कि सिर्फ 80 में से आपके 40 ही आ रहे हैं, हाफ स्कोर आ रहा है, फिफ्टी, फिफ्टी आ रहे हैं सिर्फ आपके, 50% आ रहे हैं आपके सिर्फ, लेकिन यहां पर आपके अच्छा स्कोर होना चाहिए। तो इन दो चीज़ों को आप कवर कर सकते हैं इन आने वाले एक महीने में, तो दो चीज़ें तो एटलीस्ट कवर कर ही सकते हैं ना, क्योंकि हिमाचल जी क्लासेस हो ही रही हैं जो होंगी अभी, और क्लासेस आपके पास उपलब्ध भी हैं, और साथ ही साथ में करंट अफेयर की क्लासेस आप ले सकते हैं जो उसमें है, पीडीएफ है, उसमें नोट्स अपने बना लीजिए। तो ये दो चीज़ें जो हैं, यहाँ से 40, 40 और यहाँ से 40, एक सिस्टमेटिक वे में जिसको अभी लग रहा है कि भाई नहीं, नहीं हो रहा है हमारा, हमको करना है लेकिन कुछ ना कुछ तो लैग कर रहा है चीज़ें, बीच में कुछ ना कुछ तो ठंडा सा पड़ रहा है, हमें वो मोटिवेशन फैक्टर या फिर वो नहीं लग रहा है हमें कि हमारा हो पाएगा, तो उसके लिए ये अपॉर्चुनिटी है कि आप यहाँ से इस तरीके से चीज़ों को कवर करें, ठीक है। और ये 4 अगस्त को आप स्कॉलरशिप का टेस्ट दे दीजिएगा। और यहाँ पर आपको एप्लीकेशन का जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ पर होगा। या तो आप Test series ज्वाइन कीजिए, किसी ने Test series ज्वाइन नहीं की है तो वो Test series ज्वाइन करो, ठीक है, जिसमें आपके ये सारे टेस्ट हैं, 15 टेस्ट हैं, या तो फिर आपका Allied वाला जो कोर्स है उसमें आप स्कॉलरशिप ले सकते हैं। इसका एप्लीकेशन लिंक नीचे होगा, टेलीग्राम का भी लिंक डिस्क्रिप्शन में ही है। तो ये सारी चीज़ें हैं जो आपको एग्जाम से पहले कवर करनी है, इसके अलावा कोई ऑप्शन है नहीं। आने वाला समय मैं पहले ही कह चुका हूँ, ज़रूरी नहीं है आप यही चीज़ कर रहे हैं, लेकिन वो करो, अपना 100% दो। अब मेंस में बैठो, मेंस में किसी भी तरीके से चाहे जी जान लगानी पड़े आपके लिए, लेकिन वो हो जाएगा, कवर हो जाएगा। अब मेंस के लिए चिंता मत कीजिएगा, बाकी अपना 100% दीजिए। जहाँ पर भी आपको डाउट्स आ रहे हैं, आप बेशक क्लास के स्टूडेंट नहीं हैं, आपने बेशक कोर्स नहीं ज्वाइन किया है, नहीं करना चाह रहे हैं, लेकिन कुछ ना कुछ आप डिफिकल्टी फेस कर रहे हैं तो आप हमें बता सकते हैं। ऐसा नहीं है उसके लिए कुछ पैसे लगते हैं या कुछ ऐसा, तो आप समय रहते वो बता दीजिए, ताकि समय से आपको भी पता चल जाए, हमें भी पता चल जाए और उसका सोल्यूशन भी आपको पता लग जाए। तो ये सब चीज़ें हैं, बाकी आपसे मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you.